मैं हम इस वीडियो में देखेंगे कि social work क्या है basic concept क्या है social work का तो social work में हमें हमें तीन कीजिए याद रखनी है एक तो यह professional work है ठीक है ना यह ordinary work नहीं है ठीक है दूसरा इसमें के ज़ुरत पढ़ती है की expertise in human history ठीक है ठीक है और क्या अगरता है तीसरा इसका aspect है कि यह हमारी psychosocial problem को modified करता है ठीक है अगर यह नहीं करता है ठीक है तो वह social work नहीं होगा ठीक है psycho का मतलब होता है एक तरह से mental हुदेश को हिंदियों मान से ही बोलता है ठीक है और जो हमारी societal problem है जो में society से मिले है इस चीज में modification होना बहुत ज़रूरी है अगर यह तीन ठीक है component है तो वह social work होगा आप question पूछते हैं कि जैसे कि अभी मैं डिस्क्लोज कर देता हूं इंटर्व में बहुत बार बूचा नहीं कि मातमा गांधी social worker थे कि तो बच्चे कुछ भी बहुत देते हैं तो वह social worker नहीं थे क्यों नहीं थे प्रोफेशनल डिगरी नहीं थी ठीक है expertise human skill में था लेकिन प्रोफेशनल वह में नहीं था ठीक है psychosocial problem वह भी दूर करते थे तो एक तरीके से professional ठीक है ना background अब वह कहां से मिलता है आप MSW करो mark doesn't social work ठीक है तो जाके मिलेगा आपको तभी वह आप professional social worker कहला होगे तो गांदी जी social activities थे social great social reformer थे ठीक है लेकिन social worker नहीं थे तो यह team component यह मने बता है यह आपको हर चीजों सर्च करना है और आपको answer भी इन तीन component में चलेगा तो आपको better marks मिलेंगे ठीक है अब क्या है social work क्या है एक सिंबल सी चीज यादर को helping the helpless to help themself ठीक है जिसको साहता की जरूता है जो असाह है उसको ऐसी साहता करना कि वो अपनी खुद की साहता करे तो यह है motor social work का ठीक है मानलो यह एक individual है ठीक है यह individual को कोई problem है ठीक है तो social worker अब social work के अंदर कोगा है जो social work करता है जो social worker करते है social worker करेगा इसकी problem को identify करेगा ठीक है वो देखेगा कि क्या environment है ठीक है मैं इस environment में manipulation कर सकता हूँ अगर मैं उस environment में manipulation कर सकता हूँ तो क्या होगा इस individual की efficiency बढ़ जाएगी ठीक है और efficiency बढ़ जाएगी तो क्या रहेगा अपनी इसायता खुद से करने लग जाएगा मतलब वो अपने पैरों पे खुद से खड़ा होने लग जाएगा तो यही social work का main motor होता है ठीक है एक है डेफिरेशन क्या है social work थी तो उन 3-4 scientist की तीन चार social worker की तीन चार philosopher की यहाँ पे discuss करेंगे आपको जो अच्छे लगे कोई दो वहाँ पे लिख देना ठीक है तो उसे फिले हम यूज करेंगे इजी इजी जो है ठीक है फ्राइड लेंटर ने क्या बोला था फ्राइड लेंटर में पूला था कि social work कीजे ठीक है तो मैं पूरा नहीं लिखुँआ की की वर्ड लिखता हूं बोलूँगा बूरा ठीक है अब आप कोई में नोट कर ले ना वीडियो सुनते रहूं तो उस में कि इनों ने गुला कि social work जो है social work इजे professional service social work is a professional service based on scientific knowledge and skill in human relation which expertise in human relation which assist individual alone or group to obtain social and personal satisfaction and independence तो मैं पूरे इसको दुवारा बोल देता हूं उन्हों नहीं बोला था कि social work इजे professional service based on scientific knowledge and skill in human relation which assist individual alone or group to obtain social and personal satisfaction and independence तो यह फ्राइड लेंटल ने बोला था है तो फिर हम दूसरा याद करेंगे कि यह एक है Indian conference की social work पे उन्होंने definition दी थी Indian contest ठीक है इन्होंने बोला था कि social work is a warfare activity social work is a warfare activity based on humanitarian philosophy scientific knowledge and technical skill for helping individual group or community to live a rich and full life तो इनके में में चीज़ यह है इन्होंने बोला था इंडियन कॉन्फेरेंस on social work दोबार रपीट कर देता हूं आ देता हूं आ बाता social work is a warfare activity based on humanitarian philosophy scientific knowledge and technical skill for helping individual और गुरुप और तो उचले और कम्यूटी तो लिव ए रिच एंट फुल लाइफ तो इनके में चीज यह है कि साइंटिफिक नॉलिज होनी चाहिए टेक्नीकल इसकील होनी चाहिए ठीक है ना और गों किसी इंडिजिवेल को किसी गुरुप को किसी कम्यूटी को उसको अपलेट्मेंट करने मे ठीक है उनको जिन्द की पूरी अच्छी तरह जीने का जो मौका दे उसको सोसल फर्क बोलते हैं यह होगे इंडियन कॉंटेक्स्ट में इंटरनेशनल एस्सेशन फॉर्ड फॉर्ड इन्होंने क्या डेफिनेशन दी यह लाज़ डेफिनेशन है इन्होंने गोलता कि ए प्रॉफेशन इंटरोट आडियों बिश्थ साथ साथ फॉर्ड सीषपट !!! हॉर्ड दि इम्पावर्मेंट एंड लिबरेशन ऑफ पूपल तो इन्हांस वेल्बेंग ये इनकी डेफिनेशन थी मैं रिपीट कर देता हम द्वारा लिखलो आप ए प्रोफेशन देट प्रमोट सुशल चेंड प्रोब्लम शॉल्विंग इनकी डेफिनेशन थी मैं रिपीट कर दे एंड इम्पावर्मेंट एंड लिबरेशन ऑफ पीपल टू इन्हांस वेल्विंग तो ये इंटरनेशन एशोशेशन ऑप स्कूल आप सुशल वर्क की डेफिनेशन थी अब हम देखेंगे कि सोशल वर्क की जरूत क्यों हमें ज्यादा पढ़ लाई है ठीक है क्यों जरूत पर लेकिन पहले कहा था सर्विस थी लगनला प्रॉफेशन वे में स्टूडियी इंटियों वर्क करने पढ़ है चिक ochis को ग्लोबाइजीशन हुआ ठीक है तोिए चाहिए प्लोबलाइज़ीशन हुआ इंटरस्टिलाइजीशन हुआ इंटर्सर्टिलाइजीशन से ग्या ho जब uneven development हुआ, ठीक है, जब uneven development हुआ, society का, तो क्या हुआ, inequality पैदा हुई, जब society में inequality पैदा हुई, तो उससे क्या हुआ, कि जो discrimination create हुआ, ठीक है, पूर, और पूर हो गए, रिच और रिच हो गए, ठीक है, तो इन दोनों के बीच में gap आ गया, तो gap आया, तो क्या हुआ, problem आने लगए, problem कौन से हुआ ही, psychos, social problem आई, ठीक है, और इनी cycle social problem को दूर करने के लिए क्या है, social work आया, पहला reason, ठीक है, दूसरा reason क्या हुआ, कि जब society advanced होती है, तो society के अंदर awareness पहुंसती है, ठीक है, जब अवेरनेस पहुंसती है, तो लोग question करते हैं, किसको authority को, ठीक है, जैसे आप अगर जा रहे हो, ठीक है, सुचो आप यहां से जा रहे हो, market, आप रस्ते में देखते हो, तीन चान बैगर, ठीक है, छोटोटे बच्चे बैगर है, ठीक है, फिर आगे देखते हो, आगे ही handicaps लोग है, ठीक है, तो आप खुद कहते हो, यार सरकार क्या कर रही है, ठीक है, welfare activity क्यों नहीं कर रही है, तो as ही लोग के अंदर awareness पहुंची, ठीक है, अब उससे क्या हुआ, जब अब awareness लोग के अंदर पहुंची, तो social work भी, ठीक ठीक है, वो इसलिए करेंगे कि अब awareness customer है, ठीक है, customer की demand जाजा बढ़ गई है, ठीक है, अगर वो आपके पास आता है, तो वो सोचता है कि आप उसकी problem को दूर कर दोगे, ठीक है, तो आपके दिवान में रहेगा कि customer satisfaction, ठीक है, ये prime motive होगा, ठीक है, जिसे बोलते है customer delightment, ठ ठीक है, ठीक है, और कि अब जब तरह तरह की problem आई, तो social work का जो base था, वो बड़ा, base का मतलब क्या है, पहले social work जो था, कि वोल welfare activity में लिहान देता है, ठीक है, अब वो और technical हो ही, अब लोगों क्या है, mental problem भी है, लोगों को, ठीक है न, तो हम ऐसा social worker चाहिए, जो, जो क्या करते हैं, medical science field में काम सके, कर सके, ठीक है, AIDS के लोग लोग है, उनका development कैसे हो, ठीक है, TV के disease वाले लोग है, वो कैसे उनका development हो, ठीक है, तो social work के लिए एक और challenge आना लग ज़िए, ठीक है, अलग अलग चीजिया, डॉमिस्टिक वालेंस हो गया, ठीक है, तो domestic वालेंसे सिकार बच्चा है, ठीक है, लड़की है, तो आपके पास आईगी, तो आप उसको क्या advice दोगे, ठीक है, उसके environment में कैसे manipulation करोगे, जिससे की उसको नया environment मिले, ठीक है, तो different, different तरीके की, प्रब्ला आई, inflation बढ़ने लग गया, inflation बढ़ने लग लोग के अंदर, और, क्या करते हैं सेविंग कम होई, सेविंग कम होने लगई, तो लोग क्या बनने लगए, different तरीके के, प्रफेशन लेने लगए, कि कम टाइम में ज्यादा पैसा कमाई, ठीक है, जो ज्यादा लोग, पैसा जिंके पास था, लोग नोग साइब पास ज्यादा था, ठीक है, तो पुल मिलाके, इनेक्वेलिटी पैदा होई, ठीक है, सिविल सोसाइटी का जो में फेबरिक होता है, ठीक है, डेमोक्रेशी की जो में फेबरिक होता है, एक्वेलिटी अफ आल इंडिस्वेल्ट, ठीक है, ओ जो डिस्टर्ब होई, तो उससे के बाद सोसल वर्ट के सामने और चालें जाया कि how to minimize this problem so that each and every individual can work according to his potential her potential to minimize his problem and to achieve the success तो social work अब ज्यादा challenging हो गया है तो अब social work challenge हो गया है तो इसको 90 dimension मिल गएगे है तो क्या कै मिल गए है उसको हम देखेंगे तो आब हम देखेंगे अब है more people centric approach हो गया है ठीक है इसमें क्या हुआ है इसका दर हम देखें तो social change problem solving ठीक है और attainment of well being ये इनके पास तीन पिलर आगे इन तीन पिलर पे वो काम करते हैं ठीक है तो मैं एक वफिल summarize करते हैं social work का example देखें मैं एक social work करूँ ठीक है मेरे पास expertise degree है मेरे पास क्या करते है human के relation को समझने के लिए जो है experience है ठीक है मैं है a आप मेरे पास आते हो ठीक है आपको है क Mitsiel कí राएंि'd को च्छाए है रहा तो यह-दर प्रोफेसिनल वे हुआ तो प्रोफेसिनल वे हुआ तो यह कंद लेत वो इन करीज नहीं कि और प्रोफेसिनल वहिच है जिसको एक बार बाय।, गौप प्रफिजन सर्विस का मदल्द भी होता है कि उसकी प्राइबीशी मेंटेन करना उसको प्रफिजन सर्विस देना और जब आपने लगता है कि अब वो अपने पैर पर खड़ाव सकता है तो आप उससे रिलेशन को ब्रेक अप कर लेते हो ठीक है तो यह सब आगे हम पढ़ ले पिसे